हर हर महादेव। भूल से भी तकिए के नीचे ना रख कर सोएं ये पांच चीजें, नहीं तो तुरंत घर छोड़कर चली जाएंगी माता लक्ष्मी। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसी चीजें हैं जिनको आम तौर पर हर व्यक्ति जाने अनजाने में अपने तकिए के नीचे रख कर सो जाता है, मगर उसको मालूम नहीं होता कि वो अपनी जिंदगी में अपने लिए कितना बड़ा नुकसान कर रहा है, क्योंकि दोस्तों नींद हमारे जीवन की गुणवत्ता सुनिश्चित करती है। अच्छी नींद के लिए हमें कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है। बहुत से लोग सोते समय तकिए के नीचे कुछ न कुछ रख देते हैं, लेकिन ये सही नहीं है। स्वास्थ्य की नज़र से देखें तो भी ये हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकती है। हम सोते समय सर के नीचे तकिया इसलिए लगाते हैं ताकि हम सुकून भरी नींद सो सकें, मगर अक्सर देखा गया है लोग अनजाने में कुछ ऐसी चीज़ें कर लेते हैं जो jyotish में सही नहीं माना जाता है। इन चीज़ों को रखने से उसके जीवन में धन हानि तो होती ही है, साथ में लक्ष्मी भी उससे कोसों दूर हो जाती है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हिंदू धर्म में माता लक्ष्मी को धन की देवी बताया गया है। कहते हैं जिस घर में लक्ष्मी का वास होता है वहां धन की कभी कमी नहीं होती है। जिस घर में माता लक्ष्मी खुद वास करती हैं वहां धन कभी कम नहीं होता। मगर लोग अपने जीवन में कुछ लोग जानकारी के अभाव में कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिससे उनको सिवाय धन हानि के कुछ नहीं मिलता। ऐसी ही कुछ गलतियों के बारे में vastu shastr में बताया गया है। vastu shastr में जिक्र किया गया है इन कुछ गलतियों का जिनके चलते माता लक्ष्मी नाराज होकर घर से चली जाती हैं। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन सी चीजें हैं जिनको तकिए के नीचे रख कर सोने से होती है धन हानि और सेहत खराब होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं, सबसे पहली चीज है पर्स। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों पर्स अक्सर लोग अपना पैसा या पर्स तकिए के नीचे रखते ही हैं, मगर उनको नहीं पता होता कि वो कितनी बड़ी गलती करते हैं, क्योंकि दोस्तों ये बात आप सभी जानते हैं कि माता लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है। अक्सर लोग क्या करते हैं कि तकिए के नीचे पर्स को या पैसों को रख देते हैं, मगर आपको बता दें कि ये बिल्कुल भी शुभ नहीं माना जाता है। आपको बता दें कि धन रखने के लिए एक सही स्थान होना चाहिए। तो वास्तु के हिसाब से देखा जाए तो पैसों को तकिए के नीचे दबाना सही काम नहीं है। और तकिए के नीचे जो लोग पर्स रख कर सोते हैं, और ये तो सभी जानते हैं कि पर्स में पैसे होते हैं जिनको लक्ष्मी माना जाता है। जिस हिसाब से पर्स में लक्ष्मी का वास होता है और तकिए के नीचे पर्स रख कर सोने से माता लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। और इससे क्या होता है कि तकिए के नीचे पर्स रख कर सोने से बेफिजूल के खर्चे बढ़ने लगते हैं और साथ ही धन संचय करने में मुश्किल होने लगती है। तो ध्यान रखें कि अब से आप कभी भी तकिए के नीचे पर्स रख कर ना सोएं। अब बात करें दूसरी चीज की, तो दूसरी चीज है चाबियां। जी हाँ चाबियां। आपको बता दें कि तकिए के नीचे चाबियां रखकर सोने से आपको सुरक्षा का एहसास तो हो सकता है, मगर आपको बता दें कि ये आपके लिए अनुकूल नहीं हो सकता है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने से परिवार में आर्थिक संकट आ सकता है। अब बात करें तीसरी चीज की, तो तीसरी चीज है आभूषण। आभूषण को भी धन की तरह ही सुरक्षित स्थान पर ही रखना चाहिए, न कि पलंग पर या तकिए के नीचे। तकिए के नीचे रखे गए आभूषण को।
जंजीर की तरह रखने से जीवन में अशुभता और बाधाएं आ सकती हैं। इसलिए जब आप बिस्तर पर जाए तो अपने आभूषण को अलमारी या किसी अन्य सुरक्षित स्थान पर सुरक्षित रखने का अभ्यास करें। अब बात करें चौथी चीज की तो चौथी चीज है पानी का गिलास। जी हाँ, पानी का गिलास। पानी के गिलास को कभी भी सिरहाने रख कर ना सोएं, क्योंकि कहते हैं ऐसा करने वाले हमेशा अपने जीवन में नुकसान में रहते हैं। साथ ही पांचवी चीज है किताबें। जी हाँ, कई बार क्या होता है, लोगों को अक्सर किताबें पढ़कर सोने की आदत होती है, मगर किताबें पढ़ते पढ़ते अक्सर लोग सो ही जाते हैं, तो वो अपने किताब को अपने बिस्तर पर तकिए के पास रख कर सो जाते हैं। मगर ये जो है सरासर गलत है, क्योंकि ऐसा करने से आपके जीवन में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बढ़ता है। क्योंकि दोस्तों अखबार, किताबें, मैगजीन आदि सब बुध ग्रह से संबंधित हैं और बुध ग्रह के प्रभावित होने से आपके करियर पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तो दोस्तों ध्यान रखें इन चीज़ों के बारे में खास। और साथ ही आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। हर हर महादेव।